Studease चैनल के मीडियम के द्वारा इस वीडियो को देख रहे सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पे। आज की ये वीडियो Current Affairs के ऊपर है, जिसमें हम कुछ लेटेस्ट अपडेट्स को लेंगे। ADA, Judiciary, CLAT और Law Competitive Exams में जो Current Affairs का पार्ट है उसको तैयार करने में बहुत हेल्पफुल रहेगी ये वीडियो आपके लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को कुछ लेटेस्ट अपडेट्स के साथ। और हमारा फर्स्ट अपडेट है related to World Lion Day 2024। World Lion Day हर साल 10 अगस्त को मनाया जाता है और इसका मेन उद्देश्य क्या होता है? शेरों का संरक्षण, कंजर्वेशन करना और उनके प्रति जागरूकता को बढ़ाना, इसका मेन उद्देश्य होता है। जो शेर हैं, लायंस हैं, उनकी घटती पॉपुलेशन के ऊपर फोकस किया जाता है। जो लायंस है वो ना तो सिर्फ अपेक्स प्रीडेटर्स हैं, मतलब शीर्ष शिकारी हैं, बट इसके साथ ही ये जो हर्बीवोर्स एनिमल्स होते हैं उनकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करने में भी इनका मेन रोल रहता है। जैसे ज़ीब्रा, वाइल्ड बीस्ट, इनकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करने में जो शेर है, लायंस है, इनका मेन रोल होता है। और इसके थ्रू क्या होता है, एक लॉजिकल बैलेंस होता है, जो हमारा कुदरत का एक साइकिल बना हुआ है ना, तो उसके अकॉर्डिंग क्या है, जो लायंस है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, हर्बीवोर पॉपुलेशन को कंट्रोल करते हैं और जिससे इकोलॉजिकल बैलेंस जो है वो मेंटेन रहता है। तो मेन आपको याद रखना है कि कौन से डे को, कौन सी डेट को जो है वो वर्ल्ड लायन डे सेलिब्रेट किया जाता है, दैट इज़ टेंथ अगस्त। और इसका मेन मोटिव क्या रहता है, conservation and raising awareness of lions. जो लायंस की पॉपुलेशन है वो बहुत कम होती जा रही है। इसका मेन जो कारण है वो यही है कि जो कुदरती आवास हैं इनके, नेचुरल हैबिटेट प्लेसेस हैं इनके, वो ख़त्म होते जा रहे हैं, क्योंकि जो एग्रीकल्चर लैंड है वो ही कम होती जा रही है, क्योंकि पॉपुलेशन इतनी बढ़ रही है और जो ग्लोबल वार्मिंग है उसका भी इफेक्ट आ रहा है कि ग्लोबल वार्मिंग से इनके अंदर बहुत डिजीजेस फैल रहे हैं, तो जिसकी वजह से ये सर्वाइव ही नहीं कर पा रहे इस नेचर में। तो इन सब चीज़ों के ऊपर फोकस करने के लिए जो वर्ल्ड लायन डे हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। इसके साथ चलते हैं सेकंड अपडेट पे। सेकंड अपडेट जो है वो रिलेटेड है country's first rice ATM launched in Odisha. Bharat का पहला चौबीसों घंटे अनाज देने वाला जो एटीएम मशीन जिसको बोला गया है round the clock grain dispenser machine, वो लॉन्च किया गया है। इसका नाम क्या दिया है? इसका नाम दिया है अन्नपूर्णा ग्रेन एटीएम और राइस एटीएम, ये इसका नाम दिया गया है। और इसको कहाँ लॉन्च किया गया है? उड़ीसा में लॉन्च किया गया है। और किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? Food supply and consumer welfare minister Krishna Chandra Patra, इन्होंने इनॉग्रेट किया है इसे भुवनेश्वर के अंदर। और सबसे पहला जो राइस एटीएम है वो कौन से वेयर हाउस में लॉन्च किया गया है? मंचेश्वर एरिया में, मंचेश्वर एरिया में। तो आपको क्या क्या याद रखना है कि ये फर्स्ट राइस एटीएम है, उड़ीसा में लॉन्च हुआ है, इसका नाम क्या है? अन्नपूर्णा ग्रेन एटीएम और राइस एटीएम। और किसने किया है? कृष्ण चंद्र पत्रा ने किया है, जो कि Food supply and consumer welfare minister हैं और भुवनेश्वर के अंदर किया। और जो पहला वेयर हाउस है मंचेश्वर एरिया में है। और इसका जो मेन उद्देश्य है वो क्या है कि जो राशन कार्ड होल्डर्स हैं, राशन कार्ड होल्डर्स के लिए जो पीडीएस सिस्टम होता है ना, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, सार्वजनिक वितरण प्रणाली, उसमें और ट्रांसपेरेंसी लाना, पारदर्शिता लाना और कन्वीनियंस लाना, तो ये इसका मेन मोटिव है। आगे चलते हैं थर्ड अपडेट पे। भारतीय रेसलर जो इंडियन पहलवान हैं हमारे अमन सहरावत, उन्होंने पेरिस ओलंपिक्स में ब्रॉन्ज मेडल जीतकर भारत का नाम रोशन किया है। 21 साल के अमन ने पुएर्तो रिको के डोरियन टुई क्रोज को 13-5 से हराकर ये जीत हासिल करी है। और इसके साथ ही इंडिया के पास अब 5 ब्रॉन्ज मेडल और एक सिल्वर मेडल जो है वो हो गया है पेरिस ओलंपिक्स गेम के अंदर। तो मेन अपडेट था जो रेसलर अमन सहरावत है उन्होंने कौन सा मेडल जीता है, ब्रॉन्ज मेडल जीता है इंडिया के लिए पेरिस ओलंपिक्स 2024 में। चलते हैं फोर्थ अपडेट पे जो कि रिलेटेड है बोइंग कंपनी से। बोइंग कंपनी जो कि लार्जेस्ट ग्लोबल एरोस्पेस मैन्युफैक्चरर है, 150 से ज़्यादा कंट्रीज़ के लिए कमर्शियल एयरप्लेन्स और डिफेंस प्रोडक्ट्स और स्पेस सिस्टम बनाती है ये कंपनी। तो बोइंग कंपनी ने अपने नए प्रेसिडेंट और सीईओ को नियुक्त किया है। न्यू प्रेसिडेंट और सीईओ को नियुक्त किया है एट्थ अगस्त को। किसको नियुक्त किया गया है? कैली ऑटबर्ग को, जो कि पहले रॉकवेल कॉलिंस के एग्जीक्यूटिव हैं और अब रेथियॉन टेक्नोलॉजी के पार्ट होंगे और बोइंग को लीड करेंगे। जो बोइंग कंपनी है उसको अभी जो करंटली बहुत आर्थिक कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है और सेकेंड क्वार्टर में इनके जो लॉसेज है वो बहुत बढ़ गए। 1.4 बिलियन डॉलर्स का इनको सेकेंड क्वार्टर के अंदर लॉस हुआ है। मेनली इफेक्ट पड़ा डिफेंस और स्पेस बिजनेस की वजह से ये लॉसेज आ रहे हैं। तो अब इन्होंने जो न्यू सीईओ को अपॉइंट किया है कैली ऑटबर्ग को, इस सबको मैनेज करने के लिए। फिफ्थ अपडेट पे चलते हैं। 4 अगस्त को, फोर्थ अगस्त को चाइनीज अमेरिकन फिजिस्ट, भौतिक विज्ञानी, चाइनीज अमेरिकन भौतिक विज्ञानी सुंग दाओ ली, तो सुंग दाओ ली जो कि 31 साल की उम्र में नोबेल प्राइज विजेता भी रह चुके हैं, उनका अब 97, सतानवे साल की उम्र में उनका देहांत हो गया, उनकी डेथ हो गई है सैन फ्रांसिस्को में। थोड़ा सा इनके बारे में जान लेते हैं। 24 नवंबर 1926 को शंघाई में इनका जन्म हुआ था और he was the third of his family 6 children. और इन्होंने जो अपनी एजुकेशन है वो शंघाई के अंदर करी और चाइना के डिफरेंट पार्ट्स में करी और फिर लेटर ऑन यूएस में यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में इन्होंने फिजिक्स स्टडी करी ऑन चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप, जहाँ पे इन्होंने नोबेल लॉरेट एनरिको फर्मी के साथ काम किया। तो हमें याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट रिलेटेड है ट्यूनेशिया से। ट्यूनेशिया के प्रेसिडेंट कैस सैयद ने रिसेंटली हाल ही में प्राइम मिनिस्टर, वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर है अहमद हचानी, इनको हटा दिया है और इनकी जगह पे अपॉइंट किया है कामेल मदौरी को। कामेल मदौरी को, जो कि फॉर्मर सोशल अफेयर्स मिनिस्टर हैं, अब उनको न्यू प्राइम मिनिस्टर जो है वो बना दिया गया है, नियुक्त कर लिया गया है। तो किसको हटाया गया है? अहमद हचानी को हटा दिया गया है। उनकी जगह पे जो नए आए हैं वो हैं कामेल मदौरी। आपको ये याद रखना है, कामेल मदौरी। इसके साथ ही ये प्रेसिडेंट सैयद के प्रशासन में सिक्स्थ टाइम, छठी बार पीएम की नियुक्ति हुई है। और 6 अक्टूबर, सिक्स्थ अक्टूबर को होने वाली राष्ट्रपति जो इलेक्शन है, प्रेसिडेंशियल इलेक्शन है, उससे ठीक पहले ही अनाउंसमेंट करी गई है। और जो कंट्री है अभी बहुत से सोशल और इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी से गुजर रही है, सामाजिक और आर्थिक अस्थिरता से गुजर रही है, तो उसके बीच में ये अनाउंसमेंट करी गई है प्रेसिडेंट के द्वारा, ट्यूनीशिया के प्रेसिडेंट कैस सैयद के द्वारा। नेक्स्ट अपडेट रिलेटेड है डीबीएस से। डीबीएस क्या है? Development bank of Singapore. थोड़ा सा डीबीएस के बारे में जान लेते हैं। जो डीबीएस है ये सिंगापुरियन मल्टीनेशनल बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज कॉरपोरेशन है, जिसके हेडक्वार्टर्स जो है वो मरीन बे सिंगापुर में है। और इस ग्रुप को global winner for most innovative in digital banking का खिताब भी मिल चुका है। तो डीबीएस की तरफ से जो मेन अनाउंसमेंट है वो ये है कि डीबीएस ने अपॉइंट किया है टैन सू शैन को एज फर्स्ट फीमेल सीईओ, जो भारतीय मूल के इंडियन ओरिजिन के टॉप सिंगापुर बैंकर हैं पीयूष गुप्ता, उन्होंने 2025 में डीबीएस से सीईओ पद से हटने का जो प्लान किया है और उनकी जगह लेंगी टैन सू शान, जिनको हाल ही में एज डिप्टी सीईओ अपॉइंट किया गया है। और जो टैन है वो डीबीएस की इंस्टीट्यूशनल बैंकिंग की ग्रुप हेड भी हैं और इस नए अपॉइंटमेंट के साथ वो ग्रुप की पहली महिला सीईओ बनने जा रही हैं। तो मेन आपको ये भी याद रखना है कि वो इस ग्रुप की फर्स्ट महिला सीईओ होंगी और जो गुप्ता है वो डीबीएस की नेक्स्ट एजीएम के अंदर रिटायर होंगे, तब जो है ये पद को संभालेंगी टैन सू शैन। तो अपडेट है DBS appoints Tan Su Shan as first female CEO. अब चलते हैं एट्थ अपडेट पे। ये मेन अपडेट जो है वो इंडियन रेलवे की तरफ से है, भारतीय रेल की तरफ से है, जो कि लॉन्च करने जा रही है कवच 4.0, जो कि एक एंटी कोलिजन सिस्टम है। कवच 4.0 जो कि एंटी कोलिजन सिस्टम है, यानी टक्कर रोधी प्रणाली है। जो कवच 4.0 है वो अब पूरी तरह से तैयार हो चुका है। 17 जुलाई 2024 को इसकी तैयारी हो चुकी है और माना जा रहा है कि इस साल तक 20,000 इंजनों में इसे लगाने की तैयारी करी जाएगी। और अभी दस हज़ार लोकोमोटिव्स में इसको लगाने का ऑर्डर कर दिया गया है। थोड़ा सा इस सिस्टम के बारे में जान लेते हैं कि ये सिस्टम क्या है। ये सिस्टम एक ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन टेक्निक है जिसे कि रेलवे ने चलती ट्रेनों को हादसों से बचाने के लिए स्वदेशी रूप से बेसिकली इसको तैयार किया गया है। जैसे जो बैड वेदर कंडीशंस होती हैं, फॉग होती है, तो उसमें बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट्स होते हैं और भी डिफरेंट रीजंस की वजह से एक्सीडेंट्स होते हैं। तो मेन दो सिचुएशंस होंगी जहाँ पे हादसों को रोका जा सकता है इस कवच 4.0 के द्वारा। कैसे रोका जा सकता है दो सिचुएशंस में? अगर दो ट्रेन्स है जैसे एक ही पटरी पर आमने सामने आ रही हैं तो अप्रॉक्सीमेटली 400 मीटर के डिस्टेंस से ही दोनों में ऑटोमेटिकली ब्रेक लग जाएगा, तो इससे हादसा होने को रुक जाएगा। दूसरा है कि अगर कोई ट्रेन किसी दूसरी ट्रेन के पीछे आ रही है और सुरक्षित दूरी को क्रॉस कर गई है तो ये सिस्टम उसको आगे नहीं बढ़ने देगा। और एक और चीज़ है कि अगर चलती ट्रेन जो होगी रास्ते में कहीं रेड लाइट आ गई या गेट आ जाए तो भी उसकी स्पीड को कंट्रोल करेगा ये सिस्टम। तो कवच 4.0 जो है वो इंडियन रेलवेज़ की तरफ से एक बहुत बड़ा स्टेप है, एंटी कोलिजन सिस्टम है जो लगाया जा रहा है हादसों से बचाने के लिए, जो लगाया जा रहा है इंडियन रेलवेज की तरफ से। तो यहाँ पे एट अपडेट्स खत्म होते हैं। अब हम क्वेश्चन आंसर्स की फॉर्म में बाकी के क्वेश्चंस जो है, बाकी के अपडेट्स जो है वो डिस्कस करेंगे। The fourth foreign office consultations between India and Zambia were held in which city? जो भारत और जाम्बिया के बीच में चौथा विदेश कार्यालय परामर्श किस शहर में आयोजित किया गया, किस शहर में आयोजित किया गया? तो आंसर है लुसाका। तो India and Zambia held fourth foreign office consultation. आपको याद रखना है कि जो चौथी फॉरेन ऑफिस कंसल्टेशन है वो इंडिया और जाम्बिया के बीच में जो हो रही है वो कौन सी सिटी के अंदर हो रही है? लुसाका। इस मीटिंग में कंसिडर करा जाएगा cooperation in area such as defence, health, agriculture, mines, mineral resources and small and medium enterprises. तो आपको याद रखना है fourth foreign office consultation between India and Zambia कहाँ पे हेल्ड हो रही है? लुसाका सिटी में। सेकंड है which organisation launched Haathi app to reduce human elephant conflict in Assam. Assam में ह्यूमन एलिफेंट कंफ्लिक्ट को कम करने के लिए जो हाथी ऐप लॉन्च करी गई है तो किस ऑर्गेनाइजेशन ने इसको लॉन्च किया है? हमारा क्वेश्चन है किस ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया है? तो ऑर्गेनाइजेशन का नाम है आर नायक। 10 अगस्त को लॉन्च करी गई है ये ऐप और इस ऐप को डेवलप किया गया in collaboration with S B I foundation और इसका जो मेन मोटिव है वो है early warning of presence of wild elephants close to human settlements, कि जो जंगली हाथी है एकदम से आ जाता है तो उसकी पूर्व चेतावनी मिल सके।
और जो जंगली हाथियों द्वारा अगर नुकसान किया जाता है तो उसके लिए भी जो मुआवजा है, कंपनसेशन है, उसके लिए भी आवेदन पत्र का प्रावधान किया गया है, जिसे अभी वन विभाग को सौंपा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which two organisations partnered to launch UPI centric payment platform UPI Setu? कौन सी दो ऑर्गेनाइजेशंस ने पार्टनरशिप करी है किसको लॉन्च करने के लिए? यूपीआई सेंट्रिक पेमेंट प्लेटफॉर्म जिसका नाम है यूपीआई सेतु। यूपीआई सेतु को लॉन्च करने के लिए कौन सी दो ऑर्गेनाइजेशंस के बीच में पार्टनरशिप हुई है? तो आंसर है सेतु एंड एक्सिस बैंक। इन दोनों ने पार्टनरशिप करी है यूपीआई सेतु को लॉन्च करने के लिए। यूपीआई सेतु जो ऐप है बेसिकली ये यूपीआई फोकस्ड पेमेंट प्लेटफॉर्म है फॉर डेवलपर्स एंड बिजनेसेस, जो कि सपोर्ट करेगी वेरियस यूपीआई प्रोडक्ट्स जैसे कि QR code, EMI, UPI auto pay, third party validation services, इन सब में सपोर्ट करने के लिए है ये। जो पाइन लैब्स है, पाइन लैब्स का कहना है कि जो यूपीआई है वो फ्यूचर में मेन भुगतान गेटवे बन जाएगा, डोमिनेंट पेमेंट गेटवे बनने वाला है इन फ्यूचर। और इसी वजह से it is introducing new products and services to empower India's digital payment infrastructure. Next question है, who has been appointed as a member of Central Electricity Regulatory Commission to bring in judicial expertise? CERC यानी सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन के अंदर जुडिशियल एक्सपर्टीज को लाने के लिए किसे अपॉइंट किया गया है एज अ मेंबर? सीईआरसी के अंदर जुडिशियल एक्सपर्टीज लाने के लिए हरीश दुदानी को अपॉइंट किया गया है एज मेंबर। हरीश दुदानी जो हैं वो शपथ लेंगे ऑन सिक्स्थ August 2024 को। और जो दुदानी है इन्होंने पहले किस पोजीशंस को होल्ड किया है? Chief justice and family court in Delhi high court and has also served as district judge, additional session judge and special judge. तो इससे सीईआरसी जो सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन है इसके अंदर जुडिशियल एक्सपर्टीज आएगी इनकी अपॉइंटमेंट के बाद। किसकी? Harish Dudani. Who has been appointed as the new CEO of Boeing amid mounting losses? अभी हमने किया था Robert Ortberg, Robert Kelly Ortberg. Next question है, which campaign was launched by government of India to promote the spirit of patriotism ahead of Independence Day? कौन सी कैंपेन को लॉन्च किया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से to promote the spirit of patriotism? हर घर तिरंगा, हर घर तिरंगा जो है ये कैंपेन लॉन्च करी गई है गवर्नमेंट की तरफ से। इसका थर्ड एडिशन लॉन्च किया गया है जो कि 9 अगस्त से 15 अगस्त के बीच में रन किया जाएगा और इसमें एनकरेज किया जाएगा सिटीजन्स को कि वो अपने घरों के बाहर जो है नेशनल फ्लैग को लहराएं। This initiative is important towards promoting patriotism, देशभक्ति को बढ़ाने के लिए है और नेशनल प्राइड को बढ़ाने के लिए अमंग द सिटीजन्स। और इस कैंपेन में लोगों को जो फ्लैग है उसको प्रदर्शित करने और उसके साथ एक सेल्फी लेके साझा करने के लिए भी आमंत्रित किया जाता है। When is World Lion Day celebrated? तो हमने पढ़ा है टेंथ अगस्त को सेलिब्रेट किया जाता है। हमारा फर्स्ट अपडेट ही यही था। Which institute signed MOU with MIT University to enhance Ayurveda research and education? Ayurvedic research और एजुकेशन को बढ़ाने के लिए कौन से इंस्टीट्यूट ने एमओयू साइन किया है एमआईटी यूनिवर्सिटी के साथ? ए आई आई ए ने, All India Institute of Ayurveda ने एमआईटी यूनिवर्सिटी के साथ एमओयू साइन किया है to enhance Ayurveda research and education. तो आपको याद रखना है A I I A, All India Institute of Ayurveda. अब वन लाइनर क्वेश्चंस के थ्रू अब तक हमने जो किया है इस वीडियो के अंदर उसको रिवाइज कर लेते हैं। The fourth foreign office consultations between India and Zambia were held in which city? Lusaka. Bharat और जाम्बिया के बीच चौथा विदेश कार्यालय परामर्श किस शहर में आयोजित किया गया था? लुसाका में। Which organisation launched Haathi app to reduce human elephant conflict in Assam? R Naik. R Naik ने मानव हाथी संघर्ष को कम करने के लिए हाथी ऐप लॉन्च किया। Which two organisations partner to launch UPI centric payment platform UPI Setu? Setu and Axis Bank. UPI केंद्रित भुगतान प्लेटफॉर्म यूपीआई सेतु लॉन्च करने के लिए सेतु और एक्सिस बैंक इन दो संगठनों ने साझेदारी की। Who was appointed as a member of Central Electricity Regulatory Commission CERC? Member किसको अपॉइंट किया गया to bring in judicial expertise? Harish Dudani को। Who was appointed as the new CEO of Boeing and amid rising losses? Robert Ortberg. Which campaign was launched by the government of India to promote the spirit of patriotism ahead of Independence Day? Har Ghar Tiranga. When is World Lion Day celebrated? 10th August. Which institute signed MOU with MIT University to enhance Ayurveda research and education? All India Institute of Ayurveda, that is AIIA. How many Ayushman Arogya Mandirs are operating more than government target? तो ये थोड़ा नंबर्स के ऊपर है कि सरकार के लक्ष्य से अधिक कितने आयुष्मान आरोग्य मंदिर संचालित हो रहे हैं। 173881 यानी 1,73,881 आयुष्मान आरोग्य मंदिर जो है वो ऑपरेट हो रहे हैं more than the government target. Government के टारगेट से ऊपर एक लाख तिहत्तर हज़ार आठ सौ इक्यासी आयुष्मान आरोग्य मंदिर जो है वो ऑपरेट हो रहे हैं, टारगेट से ऊपर ऑपरेट हो रहे हैं। Which initiative aim to empower rural leaders and entrepreneurs with system design skills under D A Y N R L M? Day N R L M किस पहल का उद्देश्य डे एन आर एल एम के तहत ग्रामीण नेताओं और उद्यमियों को सिस्टम डिज़ाइन कौशल के साथ सशक्त बनाना है? तो वो कौन सा इनिशिएटिव है? Lakhs of designers billions of dreams. तो ये आपको याद रखना है, lakhs of designers billions of dreams, लाखों डिज़ाइनर अरबों सपने, लाखों डिज़ाइनर अरबों सपने, ये इनिशिएटिव है to empower rural leaders and entrepreneurs with system design skills under this scheme day N R L M. तो ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन। तो इसके साथ एंड करते हैं आज की वीडियो को यहीं पे। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए अपडेट्स के साथ।